हिंदू धर्म में सभी तिथियों का विशेष महत्व बताया गया है, जिसमें एकादशी सर्वश्रेष्ठ मानी गई है। साल भर में 12 एकादशी आती है, जिसका अलग अलग महत्व बताया गया है। एकादशी भगवान नारायण को समर्पित है। इस दिन पूजा पाठ करने से भगवान नारायण की कृपा बरसती है। इस बार 20 मार्च को रंगभरी एकादशी आ रही है, जिसके अंदर शिव पार्वती के साथ में नारायण भगवान की कृपा पाने का विशेष महत्व बताया गया है। इस दिन भक्त भगवान के साथ में रंग भरी होली खेलते हैं। रंगभरी एकादशी अपने आप में सर्वश्रेष्ठ है। इसमें पूजा पाठ आदि करने से नारायण व माता पार्वती के साथ में शिव भगवान की कृपा बरसती है। आइए उज्जैन के ज्योतिष आचार्य से जानते हैं इसका महत्व।
सलतकरदण्डयुगं भालान्तरालचित भस्म घृतं त्रिपुण्डं पंचाक्षरी परिपठन वरमंत्राद्यं ध्याये सदा पशुपति शरणं वज्रेहम। तिथियों में विशेष एकादशी का बड़ा महत्व है। वर्ष भर में 24 एकादशी तिथियां मनाई जाती है। उन सभी एकादशियों का अपना बड़ा महत्व है। एकादशी तिथि भगवान नारायण को समर्पित होती है। इस बार फाल्गुन मास में शुक्ल पक्ष में एकादशी तिथि आ रही है, वह रंग भरी एकादशी के नाम से प्रसिद्ध है। मान्यता है भगवान शिव काशी में भगवती पार्वती जी के साथ में एकादशी के दिन पधारे तथा वहां पर दोनों ने मिलकर के भगवान नारायण के लिए रंग भरी एकादशी तिथि को मनाया और इस दिन भगवान नारायण का जलाभिषेक किया और भगवान नारायण के साथ साथ भगवान शिव और पार्वती जी के पूजन का भी इसमें बड़ा विधान है। भगवान शिव पार्वती जी का पूजन करें, भगवती पार्वती जी को सौभाग्य की वस्तुएं समर्पित करें, 16 श्रृंगार की वस्तुएं समर्पित करें तथा भगवान शंकर को धतूरे का फल और पुष्प, बिल्व पत्र और वसंत के पुष्प भगवान शंकर को अर्पित कर इस दिन भगवान शिव पार्वती और नारायण से अपने मनोभिलाषित फल की प्राप्ति कर अपने जीवन को सुखद बना सकते हैं। तथा भगवान नारायण का भगवती पार्वती जी के साथ भगवान शिव का, इन तीनों का संयुक्त पूजन कर सभी लोग भगवान शिव पार्वती और नारायण से अपने सुखद जीवन की कामना भी करते हैं। पूरे देश में, पूरे भारतवर्ष में रंग भरी एकादशी का अपना बड़ा महत्व है। इस दिन भगवान लक्ष्मी नारायण, भगवान शिव पार्वती प्रसन्न होकर भगवान सभी के जीवन में खुशियों के, प्रसन्नता के रंग भर सभी को प्रफुल्लित करते हैं। जय श्री। इस बार 20 मार्च के दिन एकादशी तिथि, रंगभरी एकादशी तिथि का महोत्सव आ रहा है। सभी भक्त, सभी जन अपने बड़े प्रेम से रंगभरी एकादशी का उत्सव मनाएं। भगवान शिव पार्वती और नारायण की पूजा कर अपने जीवन को सुखद बनाएं।